Salman Khan versus Digvijay Rathee. Salman Khan ने किया Digvijay Rathee पे पर्सनल अटैक। जी हां दोस्तों, क्या Digvijay Rathee का गेम खराब किया जा रहा है? हमने काफी बार सुना, काफी सारी ऑडियंस ने कहा कि भाई लाइव फीड में लड़ाई होती है, लाइव फीड में क्लिप्स होती हैं, लाइव फीड में दिग्विजय फन कर रहा होता है, एपिसोड में वो सारी चीजें डाली नहीं जाती। प्रोमो आता है दिग्विजय के रिगार्डिंग और एपिसोड में वो पूरा पार्टी कट कर दिया जाता है। और अब यहाँ पे Salman Khan ने पर्सनली weekend ka vaar पे Digvijay Rathee को टारगेट कर दिया है, अटैक कर दिया है। बिग बॉस ने भी काफी सारे टोंट मारे थे कि भाई कोर्स को लेके, अरे दिग्विजय कोर्स के बारे में जो बातें हुई थी, उसके बाद यहाँ पे अविनाश भी कोर्स को लेके टोंट मारता है। जैसे बिग बॉस ने भी बोला था अरे दिग्विजय रुकिए, एक प्रोमो तो बना लेने दीजिए। तो यहाँ पे काफी सारी बातें ऑलरेडी चल रही थी और यहाँ पे दिग्विजय को टारगेट भी किया जा रहा था। अब Salman Khan ने Unnati Tomar गर्लफ्रेंड के बारे में बात कर दिया। जी हाँ दोस्तों, सलमान ने दिग्विजय से सीधा सीधा सवाल पूछा कि क्या बाहर आपकी कोई गर्लफ्रेंड है, क्या बाहर आपका कोई रिलेशन है? और ये सवाल पूछने का बिल्कुल एक मतलब है भाई कि Unnati के चर्चे हो रहे हैं। Unnati ने जो पोस्ट डाली थी, जो, जो अपने इंस्टाग्राम पे स्टोरीज लगाई थी, पोस्ट लगाई थी कि मुझे तो कंसीडर ही नहीं किया जाता, me and Digvijay are not any more, कि मतलब इनका रिलेशनशिप टूट गया है। कुछ लोगों ने बोला कि भाई पहले ही टूट गया था, कुछ लोग बोल रहे हैं कि Unnati अब जानबूझ के ड्रामा कर रही है, या दिग्विजय को सिंपैथी दिलाने की कोशिश है। लेकिन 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 दिग्विजय ने इस बीच बड़ी बात कही कि मेरा कोई रिलेशनशिप है ही नहीं, मैं पूरी तरह से सिंगल हूं। ये बात यहां पे दिग्विजय ने बोल दी है। और Salman Khan ने बोला सिंगल तो आप नहीं हो, रिलेशनशिप तो आपका है, गर्लफ्रेंड तो आपकी है। तो यहां पे पर्सनल मुद्दे को उठाया गया है दिग्विजय के। अब वो रिलेशनशिप, Unnati, गर्लफ्रेंड की बात क्यों की गई है ये तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन आने वाली अपडेट में मैं आपको क्लियर कट बताऊंगा कि आखिर क्यों दिग्विजय को बार-बार टारगेट किया जा रहा है और सलमान ने यह बात क्यों बोली है। दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या दिग्विजय के गेम को खराब करने के लिए ये बाहर की सारी चीजें इन्वॉल्व की जा रही है? क्या कहना चाहोगे आप इस बारे में? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे जरूर बताओ।